नमस्कार किसान साथियों, Hellokisaan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में जो हमारा धान का मल्टीक्रॉप थ्रेसर होता है उसको मैं रबी फसल की जो हमारी फसलें होती हैं, धना, चना, गेहूं, अरहर, धनिया आदि के मिंजाई के लिए मैं आज आपको इस थ्रेसर को, मल्टीक्रॉप थ्रेसर को सेटिंग के बारे में बताने जा रहा हूं। तो जिन जिन किसान भाइयों के पास थ्रेसर हैं वह इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें कि जो हमारी धान वाली फसल होते हैं, धान वाली थ्रेसर होते हैं, उसकी रबी फसल के लिए सेटिंग कैसे करें। तो किसान साथियों, ये मेरा मल्टीक्रॉप थ्रेसर है, धान वाला थ्रेसर है। इसके पहले मैंने इसमें धान की मिंजाई किया था। अब अभी रबी फसल की कटाई हो चुकी है, अरहर, धनिया। तो मैंने इसमें अभी धनिया और अरहर की मिंजाई कर रहा हूँ। तो आप इस प्रकार से सेटिंग कर सकते हैं रबी फसल के लिए, चना गेहूं के लिए। तो किसान साथियों, जो हमारी रबी फसल की जो दाने होते हैं वो थोड़े बड़े होते हैं और अगर हम इस थ्रेसर से, मल्टीक्रॉप थ्रेसर से मिंजाई करते हैं तो वह दाने टूटने की समस्या बहुत आती हैं। तो आज आपको मैं उसके रोकथाम, दाना टूटने से कैसे बचाए उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। तो किसान साथियों, ये जो हमारी बोल्ट होती हैं उसको हमें ऐसा छोड़कर, दो को छोड़कर हमें दो छो, छोटा करना है, फिर दो, एक को छोड़कर फिर दो छोटा करना है, फिर एक को बड़ा, फिर छोटा। इसी प्रकार से हमें सभी लाइन का जो हमारा बोल्ट होता है उसको छोड़कर दो इस तरफ को छोड़कर फिर दो छोटा करना है, फिर एक बड़ा करना है, फिर दो छोटा करना है, फिर एक बड़ा करना है, फिर एक छोटा करना है। इसी प्रकार से हमें सभी लाइन की जो बोल्ट होती हैं उसमें एक के बीच, एक के बाद दो को छोटा करना है, फिर एक को बड़ा, फिर दो को छोटा। इसी प्रकार से हमें सभी लाइन की जो हमारी बोल्ट होती हैं उसको दो छोटा करना है, फिर एक को छोड़ देना है, फिर दो। ऐसे ही हमको सभी लाइन के जो हमारी बोल्ट होते हैं उसको छोटा कर देना है। जिससे अगर हम ये ऐसा ही छोटा करते हैं तो जो हमारी दाने फूटने की समस्या आती है, टूटने की, वो समस्या बिल्कुल नहीं आती है। और ये जो हमारा, हमारी थ्रेसर में दो जालियाँ मिलती हैं, पहला धान वाला, तो हमें धान वाला को निकाल कर ये वाला जाली लगाना है, जो हमारे धान वाला जाली को निकाल कर यह वाला जाली लगाना है जिसमें हम चने की मिंजाई करते हैं। अगर आप एक बार यह रबी वाला जाली लगा देते हैं तो आपको रबी फसल की सभी फसलें इस जाली में निकल जाता है। तो आपको इस वाला जाली को लगाना है। तो किसान साथियों, अगर आप धनिया, अरहर जैसी बड़ी फसल की मिंजाई करते हैं, अगर आपको भूसा की उसमें ज़रूरत नहीं होती तो उस समय आपको ये जो ऊपर वाला जाली होता है उसको निकाल देना है ताकि आपका थ्रेसर रोड लोड ना ले बड़ी फसल के लिए। आपका जो बड़ा बड़ा डंठल होता है राहर का, धनिया का, वो उधर से निकल जाएगा। आपको ऊपर वाला जो चांदा होता है उसे निकाल देना है, केवल आपको नीचे वाला जो चांदा होता है उसे ही लगाना है। और किसान साथियों, एक बात और ध्यान दें कि जो हमारी ये धान वाला पंखा होता है, जो पेरा फेंकता है, उसमें कुछ इस प्रकार की एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पट्टी लगा होता है, उसको भी निकाल देना है, क्योंकि हमें ज़्यादा हवा की ज़रूरत नहीं होती। जो हमारी पेरा होती हैं उसको फेंकने की ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो उस समय इसको लगा देना है। और अभी रबी फसल में आपको इस वाले जो पट्टी लगा होता है उसको चारों पट्टी को निकाल देना है, ताकि जो हमारे यहाँ से जो दाना है वह इस इसके माध्यम से नीचे गिर जाए। तो आपको इस वाला जो पट्टी होता है उसको निकाल देना है और हमारी जो इस वाला बोल्ट होता है उसको दो छोटा एक बड़ा ऐसा ही आपको सेटिंग कर देना है। अगर आप इस तरह से सेटिंग कर देते हैं तो आपकी जो रबी फसल के लिए सभी फसलों के लिए यह सेटिंग हो जाता है। अगर आप चने की मिंजाई करते हैं तो इसमें आप ब्लेड लगा सकते हैं। आप अपने थ्रेसर में नहीं लगे तो इस तरह की पट्टी लगाकर इसमें आप ब्लेड लगा सकते हैं। मेरा भी अरहर धनिया की मिंजाई चल रहा है तो ब्लेड की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसमें भूसे की ज़रूरत नहीं है। तो मैं अपनी चने की फसल में इसमें अभी चने की जो कटाई होगा तो इसमें मैं अभी बेल्ट बोल्ट बोल्ट लगाकर इसमें कटर लगाऊंगा, जिससे हमारी चने की फसल होती है वो उस वह भूसा की ज़रूरत होती है पशुओं के लिए। तो उस समय मैं इसमें ब्लेड लगाऊंगा और या ऊपर वाला चांदा लगाऊंगा, जिससे हमारी चने की भूसा बन जाए और अच्छी से। अगले साल मैंने इस प्रकार सेटिंग किया था कि भूसा भी बहुत छोटा छोटा आ रहा था। तो आप इस तरह से अपनी थ्रेसर को, मल्टीक्रॉप थ्रेसर है धान वाला, उसको आप इस प्रकार से सेटिंग कर देते हैं तो जो रबी फसल की सभी फसलें आसानी से मिंजा जाता है और कोई भी समस्या देखने को नहीं मिलती। मैं हर साल इस प्रकार से सेटिंग करता हूं। तो किसान साथियों, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपको थ्रेसर से संबंधित जानकारी चाहिए तो आप चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको थ्रेसर से संबंधित जानकारी मिल सके। तो किसान साथियों, आज के वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।